कहानियों की श्रृंखला में एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके समक्ष ब्रिटेन के प्रसिद्ध कथाकार तेजेंद्र शर्मा की कहानी kalasagar लेकर उपस्थित हुई हूँ। यदि आपको यह कहानी अच्छी लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। तेजेंद्र शर्मा की कहानी kalasagar. विमल महाजन ने आज दफ्तर से अवकाश ले रखा था। उन्हें कई दिनों से लग रहा था जैसे उनका शरीर आवश्यकता से अधिक थकता जा रहा है। उन्होंने फैसला किया कि आज केवल आराम ही किया जाए, देर तक सोया जाए। उठकर आराम से सुबह के कामों से निवृत्त हुए और समाचार पत्र लेकर बैठ गए। विमल महाजन को एयरलाइन की नौकरी करते तीस वर्ष हो गए थे। बस चार पाँच वर्ष में रिटायर होने वाले थे। सारी दुनिया ही उनके छोटे से संसार का हिस्सा बनी हुई थी। एक विमान परिचारक की हैसियत से उन्होंने नौकरी शुरू की थी, परंतु अपनी मेहनत व ईमानदारी के बल पर इस उच्च पद पर पहुंच गए थे। इसी बीच उनका विवाह भी हुआ और तीन बच्चे भी। कैसे समय निकलता जा रहा है उनकी मुट्ठी से। वैसे उन्हें देखकर कोई यह नहीं मान सकता था कि वे दो दो बच्चों के नाना भी हैं। आज का दिन वे आराम से ही बिताना चाहते थे। टेलीफोन या और कोई भी विघ्न उन्हें नहीं चाहिए था। अन्यमनस्क भाव से उन्होंने फ़ोन उठाया। फ़ोन एयरपोर्ट से ही था। वे झुंझलाए से स्वर में बोले, भाई आज तो आराम करने दो। महाजन साहब, गजब हो गया। ज़ीरो नाइन वन क्रैश हो गई लंदन के पास। क्या? मैं अभी पहुंचता हूँ। विमल महाजन के जबड़े थोड़े भिज गए थे। वे जैसे याद करने का प्रयत्न कर रहे थे कि ज़ीरो नाइन वन पर कौन कौन क्रू मेंबर होगा। लगभग बदहवासी किसी हालत में उन्होंने कपड़े पहने और ऑफिस चलने को तैयार हो लिए। रंजना, उनकी पत्नी, समझ गई कि कोई गड़बड़ अवश्य है। जब कभी विमल महाजन परेशान होते तो उनके जबड़े भिज जाते थे। क्या बात है, आप तो आज आराम करने वाले थे, फिर एकाएक कहाँ की तैयारी होने लगी है? रंजू, न्यूयॉर्क फ्लाइट क्रैश हो गई। दफ्तर। क्या? अरुण भी तो न्यूयॉर्क ही गया है। अरुण, हे भगवान, सब ठीक हो।
देखो, मैं अभी ऑफिस जाकर तुम्हें फ़ोन करूँगा। विमल महाजन का स्वर भर्रा उठा था और वे अपनी बात पूरी नहीं कर पाए थे। रास्ते भर अरुण के विषय में ही सोचते रहे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि अरुण की पत्नी को वो कैसे समाचार दे पाएंगे। अरुण उन्हें अपने बेटे के समान प्रिय था। उसके विवाह में वे अपने सारे सिद्धांतों को ताक पर रखकर सिर पर पगड़ी बांधकर घोड़ी के सामने नाचे थे। अनुराधा, अरुण की पत्नी भी उनका बहुत आदर करती थी। उनके हाथ ठंडे हुए जा रहे थे। नास्तिक होते हुए भी भगवान से प्रार्थना कर रहे थे कि अरुण सुरक्षित हो। दफ्तर के बाहर कुछ लोग जमा थे, यानी खबर फैल चुकी थी। सबके चेहरों पर सहमी हुई उत्सुकता थी। सब दुर्घटना के विषय में जानना चाहते थे, पर कैसे पूछें, कौन पूछे। उनके सहायक अफजल खान ने ही उन्हें बताया, सर, फ्लाइट 091 मॉन्ट्रियल से लंदन आ रही थी। रास्ते में ही लंदन के करीब सागर के ऊपर ही फ्लाइट में एक धमाका हुआ और फ्लाइट क्रैश हो गई। अभी पूरी डिटेल्स आनी बाकी हैं। विमल महाजन ने अपने आप को व्यवस्थित किया और लंदन फ़ोन मिलाने लगे ताकि पूरा समाचार मिल सके और वे आगे की कार्रवाई आरंभ कर सकें। परंतु फ़ोन मिल नहीं पा रहा था। क्रू लिस्ट देखी, अरुण का नाम उसमें नहीं था। उन्हें काफ़ी राहत महसूस हुई, पर जो लोग फ्लाइट पर थे वे सभी उनके अपने परिचितों में से थे। रमेश कुमार, जिसका अभी अभी तीन महीने पहले ही विवाह हुआ था, माँ बाप की इच्छा के विरुद्ध एक पारसी एयर होस्टेस से विवाह किया था उसने। दोनों ही इस फ्लाइट पर थे। काश यह खबर झूठी हो। वे मन ही मन प्रार्थना कर रहे थे। खबर फैलने के साथ साथ लोगों की उत्सुकता बढ़ती जा रही थी। फोन पर फोन आ रहे थे, पर विमल महाजन का मन हो रहा था कि वे कानों पर हाथ रखकर बैठ जाएं चुपचाप, किसी के प्रश्नों का कोई उत्तर न दें, पर चिंतित संबंधियों की जिज्ञासा शांत करना उनका कर्तव्य था। यदि विमल महाजन स्वयं इस दुर्घटना से इतने विचलित हो गए हैं तो जिनके भाई बहन, माँ बाप, पति और न जाने कितने रिश्तेदार उस विमान में आ रहे थे, उनकी चिंता स्वाभाविक थी और वे बिना अपना धैर्य खोए फ़ोन अटेंड करने लगे। टेलेक्स की खटखट शुरू हुई। लंदन से पहला संदेश आया है, अनुमान है कि विमान आतंकवाद का शिकार हुआ है। विमान में क्रू व यात्रियों सहित तीन सौ उनतीस लोग थे। अभी किसी के बचने की कोई सूचना नहीं। यदि कोई बचा भी तो क्या ठंडे अटलांटिक के बर्फीले पानी में जीवित रह पाएगा? विमल महाजन के मस्तिष्क के घोड़े जा रहे थे। कहाँ तो यात्री और क्रू मेंबर लंदन पहुँचने के बारे में सोच रहे होंगे और कहाँ गहरे सागर का काला अंधेरा। क्या आतंकवाद का कोई धर्म होता है? सोच जारी थी। क्या एक विमान उड़ा देने से आतंकवादियों की बातें मान ली जाएँगी? क्या इन तीन सौ उनतीस लोगों को भी शहीद कहा जाएगा? जलियांवाला बाग में भी तो बिल्कुल इतने ही लोग शहीद हुए थे। देश उन्हें आज तक नहीं भुला पाया। क्या इन शहीदों को भी लोग याद रख पाएँगे? मारा तो उन्हें भी गोरी सरकार के आतंकवादी अफसरों ने था। निहत्थे वे भी थे और निहत्थे ये भी हैं। क्या फिर ऊधम सिंह खड़ा होगा जो इन आतंकवादियों का सफाया करेगा? टेलीफोन की घंटी बजी, विमल महाजन की तंद्रा टूटी। फोन घर से था। रंजना भी अरुण के लिए परेशान थी। शाम के सात बज गए थे। यात्रियों के नाते रिश्तेदारों के टेलीफोनों का तांता लग गया था। अब तो लोग एयरपोर्ट पर इकट्ठे हो चुके थे। सबके मुंह पर एक ही सवाल था, कोई खबर आई? सब मन ही मन अपने संबंधियों की खैर की प्रार्थना कर रहे थे। उन सब की भावनाओं के तूफान को संभाल पाना एयरलाइन के कर्मचारियों के लिए कठिन पड़ रहा था। विमल महाजन स्वयं सबको तसल्लियां दे रहे थे। लंदन से विस्तृत समाचार की प्रतीक्षा हो रही थी। पत्नी का फोन आया, आप एक बार घर आकर खाना खा जाते। उन्होंने अपनी झुंझलाहट रंजना पर ही उतार दी। ऐसे में भला कोई खाने के विषय में कैसे सोच सकता है? किंतु नहीं, उनके मातहत एक एक करके अपने पेट को खूब शांत कराए थे। केवल विमल महाजन स्वयं लोगों को दिलासा देने में व्यस्त थे। टेलेक्स से समाचार आ रहे थे। लंदन से सत्तर मील दूर आकाश में एक धमाका हुआ था और विमान सागर में खो गया था।
यह भी कि नौकाएं और पनडुब्बियां खोज के लिए भेजी जा रही हैं। विमल महाजन यंत्रवत अपना काम किए जा रहे थे। निश्चय हो गया था कि कोई नहीं बचा इस दुर्घटना में। जहाज के कप्तान विक्रम सिंह विमल महाजन के मित्र थे। बम्बई में जब कभी इकट्ठे होते तो दोनों खार जिमखाना में शामें बिताया करते थे। ब्रिज दोनों का प्रिय खेल था, पर विमल महाजन कभी पैसे लगाकर ताश नहीं खेलते थे। कप्तान विक्रम सिंह सदा ही उन्हें पोंगा पंडित कहकर चिढ़ाते थे। छह महीने में ही रिटायर होने वाले थे, पर अब जैसे कुछ भी शेष नहीं था, न ब्रिज न पोंगा पंडित कहने वाला उनका दोस्त। फ्लाइट पर्सर अनिरुद्ध सेन की तो केवल छह महीने की बेटी है। जब उनकी पत्नी को यह समाचार मिलेगा तो वह कैसे सहन कर पाएगी इस वज्रपात को। कई क्रू मेंबर एयरपोर्ट पर इकट्ठे हो गए थे। विमल महाजन ने कुछ लोगों को घरों में जाकर सूचना देने का काम सौंपा। बहुत कठिन काम था, वे जानते थे। समाचार सुनकर घर के सदस्यों की प्रतिक्रिया सोचकर उनका दिल बैठा जा रहा था। कैसे कहेंगे एक पत्नी को कि उसका पति अब कभी नहीं लौटेगा? कैसे कहेंगे एक बच्ची को कि तुम्हारे पापा अब कभी भी तुम्हारे लिए मिकी माउस और डोनाल्ड डक के खिलौने नहीं लाएंगे? तीन चार दिन सब कुछ अस्त व्यस्त रहा। एयरपोर्ट पर संबंधियों का तांता लगा रहा। विमल महाजन भी पिछली कई रातों से सो नहीं पाए थे। समाचार पत्रों में भी एक ही समाचार सुर्खियों में था। विमान दुर्घटना के कारणों का पता लगाना था, ब्लैक बॉक्स की चर्चा थी, जांच समिति का गठन और बहुत सी औपचारिकताएं। दो दिनों से फाका करते सड़क के किनारे पर बैठे ननकू को भी कहीं से खबर लग गई थी। पोलियोग्रस्त हाथ से सींग दाना चबाते हुए उसने अपने साथी पीटर को खबर सुनाई थी, यार यह विमान अगर गिरना ही था तो साला समुद्र में क्यों गिरा? सोच कितनी बढ़िया बढ़िया चीज़ें, वीसीआर, टीवी, सोना, साड़ियाँ, सब के सब बेकार। यहीं कहीं अपने शहर के आसपास गिरता तो कुछ अपने हाथ भी लगता। ए मैन, अभी धंधे का टाइम है, खाली पीली टाइम वेस्ट नहीं करने का।
क्या? हाँ भाई, गॉड के वास्ते इस गरीब को भी कुछ दे दो, जीसस क्राइस्ट भला करेगा। विदेश के कई आतंकवादी गुटों ने इस दुर्घटना का उत्तरदायित्व ओढ़ा, जैसे कोई बहुत महान कार्य किया गया हो और वे उसका श्रेय लेना चाहते हों। बीमार, विकृत मानसिकता के लोग जो निर्दोष लोगों को मौत की नींद सुलाकर गर्वान्वित महसूस कर रहे हैं। विमल महाजन का मन वितृष्णा से भर गया। एयरलाइन के हेडक्वार्टर में कई मीटिंगें हुई। तय हुआ कि विदेशी नागरिकों का वहाँ के कानून के अनुसार मुआवजा दिया जाएगा और भारतीयों को भारतीय कानून के अंतर्गत। रंग भेद का यह भी एक रूप था। चमड़ी चमड़ी में फर्क जो है। विमल महाजन ने प्रस्ताव रखा कि एक चार्टर विमान किया जाए और मरने वालों के निकटतम संबंधियों को लंदन भेजा जाए, जिससे वे अपने प्रियजनों की लाशें तो पहचान सकें। उच्च अधिकारियों ने स्वीकृति दे दी। क्रू यूनियन ने प्रत्येक मृतक क्रू मेंबर के परिवार के लिए एक एक लाख रुपया देने का फैसला किया था। विमल महाजन को झटका सा लगा जब रमेश कुमार के पिता उनसे मिलने दफ्तर पहुंचे। मिस्टर महाजन, मैं रमेश का पिता हूँ। आजकल मैं और मेरी पत्नी तलाक लेकर अलग अलग रह रहे हैं। आपको याद होगा कि पिछले क्रैश में मेरी बेटी नीना की मौत हो गई थी। उस समय भी एयरलाइन और क्रू यूनियन ने मुआवजा मुझे ही दिया था। मैं चाहता हूँ कि अब भी मेरे बेटे और बहू की मृत्यु का मुआवजा मुझे ही मिले। इससे पहले कि मेरी पत्नी इसके लिए अर्जी दे दें, मैं आपके पास अपने क्लेम की यह अर्जी छोड़े जा रहा हूँ ताकि आप इंसाफ कर सकें। मैं तो अब बूढ़ा हो चला हूँ, कमाई का अब और कोई ज़रिया भी नहीं है। ठीक है, आप अपनी अर्जी छोड़ जाइए, समय आने पर उस पर विचार किया जाएगा। बड़ी कृपा होगी आपकी। नहीं तो इस उम्र में कोर्ट कचहरी जाने की तो शरीर में ताकत नहीं रह गई है। चलता हूँ। विमल महाजन किन कर्तव्य विमूढ़ से कुर्सी पर बैठे थे। शिनाख्त के लिए संबंधियों को लंदन ले जाने की पूरी जिम्मेदारी विमल महाजन को ही सौंपी गई। लंदन जाने के लिए संबंधियों का तांता लग गया था। विमल महाजन तय नहीं कर पा रहे थे कि किसे भेजें, किसे रोकें। हर रिश्तेदार अपना रिश्ता अधिक नज़दीकी बताता था। लंदन जाने के लिए विमान तैयार था। रोते कलपते रिश्तेदारों के बीच विमल महाजन को स्वयं को संयत रख पाना काफ़ी मुश्किल लग रहा था।
मिसेस वाडेकर की हिचकियां अभी भी जारी थीं। उनका बेटा विदेश से बम्बई केवल विवाह करने के लिए आ रहा था। उन्हें क्या पता था लंदन जाना पड़ेगा डोली के स्थान पर अर्थी लेने। मैं तो अपने बेटे को दूल्हा बनाकर ही विदा करूंगी। मिसेस वाडेकर विक्षिप्त अवस्था में बड़बड़ाए जा रही थी। मगन भाई की बीस वर्षीय पोती विदेश से अकेली आ रही थी। उसके पिता को छुट्टी नहीं मिल पाई थी उसके साथ आने के लिए। खिड़की के पास बैठे हुए वे जैसे शून्य में देख रहे थे। दो दो मौतों का बोझ लिए दीपिंदर विमान में बैठा था। पिछले सप्ताह ही उसके पिता का देहांत हो गया था और उन्हीं के अंतिम संस्कार के लिए उसका भाई सुखी अमेरिका से आ रहा था। दुख में सबके एक ही से थे, किसी का भी कोई धर्म मजहब नहीं था। सुख में था भी तो आतंकवादियों को उसे कोई लेना देना नहीं था। वह हर धर्म वाले को अपनी पशुता का शिकार बना लेते हैं। विश्व भर से अलग अलग एजेंसियों ने अटलांटिक में खोजबीन शुरू कर दी थी। पहले विमान के कुछ क्षतिग्रस्त हिस्से मिले, फिर विक्षिप्त लाशें मिलनी शुरू हुईं। लाशों को जैसे किसी ने उधेड़ दिया हो, चिंदी चिंदी हुए शरीर, लाशें पहचानना भी बहुत कठिन काम था। लंदन में सभी रिश्तेदारों के रहने खाने पीने की व्यवस्था एयरलाइन की ओर से मुफ्त की गई थी। विमल महाजन सभी कार्य बड़ी तत्परता से निभा रहे थे। स्वयं उन्हें अपने खाने पीने और सोने का भी ध्यान नहीं था। वंचित लोगों की सेवा करके संभवतः वे स्वयं को संतुष्ट करना चाहते थे। उनका यही प्रयत्न था किसी भी यात्री को कोई शिकायत या सुविधा न हो। एक यात्री विमल महाजन तक पहुंचा। मिस्टर महाजन, खाना पीना तो ठीक है, पर हमें आप कुछ अलाउंस वगैरह भी दिलवाने का प्रबंध करवा दें तो अच्छा होगा। हम सब इतनी जल्दी में आए हैं कि एफटीएस का प्रबंध नहीं हो पाया। कम से कम इतना रोज़ाना भत्ता तो हमें मिलना चाहिए जिससे हमें कहीं बाहर आने जाने में मुश्किल ना हो। विमल महाजन हैरान। शीला देशमुख के पिता किसी सरकारी महकमे में उच्च अधिकारी थे। महाजन साहब, हमारी बेटी ने तो एयरलाइन के लिए जान दे दी, उसके बदले में आप हमें क्या देंगे? चंद रुपए?
इस बुढ़ापे में हम उन रुपयों का क्या करेंगे? हमारी दूसरी बेटी अमेरिका में रहती है। हम चाहते हैं कि जब तक हम जिएं, मुझे व मेरी पत्नी को हर वर्ष अमेरिका आने जाने का मुफ्त टिकट मिले। मैं मिनिस्टर साहब से भी इस विषय में बात करूंगा। विमल महाजन की इच्छा हुई कि सब काम धाम छोड़कर वापस चले जाएं। इंसान इतना स्वार्थी भी हो सकता है? ये भावना विहीन लोग इस हादसे से अपना अपना स्वार्थ सिद्ध करने की कोशिश में लगे हैं, पर वे तो यह सारा काम अपने सहयोगियों को श्रद्धांजलि के रूप में कर रहे थे। उन्हें यह सब करना ही होगा धैर्य के साथ। लंदन के विक्टोरिया अस्पताल का एक हिस्सा, वहाँ लाशें इकट्ठी की गई थी। लाशें, लाशें, गहरे नमकीन पानी में से निकाले गए विकृत शरीर। कौन कैसे पहचान कर पाएगा? भगवान ने कितनी दर्दनाक मौत लिखी थी कुछ इंसानों के लिए। नवजात शिशु से लेकर सत्तर वर्ष तक की बूढ़ी लाशें, कहीं हाथ गायब हैं तो कहीं टांग नदारत, कहीं केवल धड़ ही है, ऊपर और नीचे के दोनों ही हिस्से गायब। किसी की अंगूठी पहचानने की कोशिश की जा रही थी तो किसी का लॉकेट। केवल एक लाश साबुत मिली थी। अपने मासूम चेहरे पर अपार दर्द लिए नैन्सी, माँ और तीन छोटी बहनों का पेट भरने वाली नैन्सी, चैम्बूर की झोपड़पट्टी से ऊंची उठी नैन्सी, बिन बाप की बेटी नैन्सी, कमजोर होते हुए भी बलवान पुरुषों से अधिक पौरुषपूर्ण नैन्सी अब कभी भी न खड़ी हो पाएगी। माँ पछाड़ खाकर गिर पड़ी और संभली। एक सच्चे ईसाई की भांति वीरता दिखाई। बेटी की लाश को चूमा, बूढ़ी कोख में हलचल हुई। अपना पराया हो गया, किंतु अभी तीन बेटियां और घर में हैं। एक ने इसी साल बीए किया है, बाकी दोनों स्कूल में हैं। उनके लिए माँ को मजबूत बनना है। बेटी को घर ले जाने की तैयारी करने लगी। चेहरों पर निराशा साफ दिखाई देने लगी थी। किसी भी और लाश को पहचानना लगभग असंभव लग रहा था। फैसला किया गया सभी लाशों का सामूहिक क्रियाकर्म किया जाए। यह भी तय किया गया कि क्रियाकर्म सागर तट पर ही होगा और वहीं मरने वालों की याद में एक स्मारक भी स्थापित किया जाएगा, ताकि विश्व को चेतावनी मिले कि आतंकवाद क्या कर सकता है। विमल महाजन धम्म से कुर्सी पर बैठ गए। रिश्तेदारों की दिक्कतें दूर करते, ब्रिटिश सरकार व एयरलाइन अधिकारियों से संपर्क व बातचीत करते उनका शरीर व दिमाग दोनों ही थक गए थे।
उस पर इतनी सारी लाशों का सामूहिक क्रियाकर्म। उन्होंने आंखें मूंद ली। मिस्टर महाजन जी, उन्होंने आंखें मूंदे ही पूछा, आपसे एक सलाह चाहिए, कहिए। नेत्र खुले। जिस काम के लिए आए थे वो तो हो गया, जरा बताएंगे यदि शॉपिंग वगैरह करनी हो तो कहाँ सस्ती रहेगी? नए हैं ना? उसके आगे बात सुनने की ताकत विमल महाजन में नहीं थी। हाउंसलो हाई स्ट्रीट पर पाँच सौ की गिनती बढ़ने से कोई विशेष अंतर नहीं पड़ता। हर काम यथावत जारी है। डिकन्स, बूट्स, मार्क्स, वुलवर्थ, हर जगह कुछ अनजाने चेहरे दिखाई दे रहे थे। कल सुबह तो वापस बम्बई चले जाना है। सभी यथासंभव सामान बटोरने में लगे थे। लंदन में गर्मियों में भी सूर्य देवता आंख मिचौली खेलते रहते हैं। आज उन्होंने पूर्ण विश्राम करने का निर्णय ले लिया है। बादल आसमान में चहलकदमी कर रहे थे। एयरपोर्ट पर एयरलाइन के काउंटर पर भी जो नज़ारे थे वे कुछ कम क्षोभ पैदा करने वाले नहीं थे। सभी यात्री अधिक से अधिक सामान के साथ चेक इन करने की कोशिश कर रहे थे। काउंटर क्लर्क शौकत अली सभी को समझा रहा था, मिस्टर पच्चीस किलो का तो आपका टीवी ही है, कुल मिलाकर साठ किलो वजन है आपके सामान का, और हैंडबैग अलग। आप केवल बीस किलो सामान ले जा सकते हैं। मगर मैं तो यहाँ अपने भाई की लाश पहचानने आया हूँ, हमारा केस फ़र्क है। यह भाई की मौत का वजन से क्या संबंध? एक बार फिर विमल महाजन को ही जाकर अनुरोध करना पड़ा। क्षुब्ध विमल महाजन जैसे तैसे सबको समझाकर यात्रियों को चेक इन करवा पाए। यह भाई की मौत का वजन है। विमान ने उड़ान भरी। सीट बेल्ट बांधने के संकेत बंद हुए तो केबिन में हलचल बढ़ने लगी। विमल महाजन अपनी रिपोर्ट लिखने में व्यस्त थे। यात्रियों को खाना दिया गया। विमल महाजन केबिन का मुआयना कर रहे थे। मिसेस वाडेकर ने खाने को छुआ तक नहीं था। वह अपने बेटे की लाश को दूल्हा नहीं बना पाई थी। लाश की शिनाख्ती नहीं हो पाई। दीपिंदर दस दिन में दो दो लाशों के क्रियाकर्म के गम से उबर नहीं पाया था। कुछ यात्री गम गलत करने के लिए पैक पर पैक चढ़ा रहे थे। यार पीले आज जी भर के, हमें कौन से पैसे देने हैं, यह काम अच्छा किया है एयरलाइन ने। विमल महाजन थोड़ा और आग, और आगे बढ़े।
क्यों ब्रदर, आपने कौन सा वीसीआर लिया? मुझे तो एन बी फोर फिफ्टी मिल गया। बड़ी अच्छी किस्मत है आपकी। मैंने तो कई जगह ढूंढा, आखिर में जो भी मिला ले लिया। हमें कौन सा बेचना है? आपने सोनी ढूंढ ही लिया। कितने इंच का है? सत्ताईस इंच का। और आपने? हमारे भाग्य में कहाँ है जी, जेवीसीजी का लिया है, पर देखने में अच्छा लगता है। फिर चॉइस कहाँ थी? मौसम में थोड़ी खराबी हुई, यात्रियों को एक झटका सा महसूस हुआ। विमान ब्लैक सी के नज़दीक उड़ान भर रहा था। धन्यवाद। यदि आप कहानी सुनते हुए यहाँ तक आ ही गए हैं तो कृपया चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। एक बार पुनः धन्यवाद।